नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने का नेचुरल तरीका आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे नेचुरल तरीके से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को बढ़ा सकते हैं। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पुरुषों के लिए बहुत आ, अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उनकी जो इम्यूनिटी है, उनकी जो पावर है, वो टेस्टोस्टेरोन ही होती है। जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, यही दिमाग का एक छोटा सा हिस्सा होता है, आप लोग कह सकते हैं मटर के दाने के बराबर। और ये ग्रंथि जो है एक हार्मोन स्रावित करती है, एक सिग्नल सेंड करती है, जिसको टेस्टिकल्स को वो सिग्नल मिलता है और वो टेस्टिकल्स जो है हार्मोन स्रावित करते हैं, जिसका नाम हम लोग बोल सकते हैं टेस्टोस्टेरोन। यह सिग्नल भेजने की कार्यविधि में अगर कोई रुकावट आती है, यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड से टेस्टिकल्स को जो सिग्नल भेजा जाता है उसमें अगर कोई रुकावट आती है तो इससे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन में एक रुकावट के खतरे पैदा होने लगते हैं। यदि यह ग्रंथि सही रहेगी, हेल्दी रहेगी, तो इस कार्यविधि भी ठीक रहेगी। यह ग्रंथि मटर के दाने के समान होती है। इस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, क्योंकि यह हार्मोन के फंक्शंस पर काम करती है। इस ग्रंथि के द्वारा जो सिग्नल भेजे जाते हैं उनमें प्रभावित फंक्शन इस प्रकार हैं, जैसे कि थायराइड फंक्शन, ग्रोथ हार्मोन, यूरिन इत्यादि। प्रोटीन, इस ग्रंथि को ये जो सिग्नल है इसको बनाए रखने के लिए प्रोटीन की बहुत अधिक आवश्यकता जो होती है वो आप लोगों के शरीर के लिए ज़रूरी होती है। उच्च मात्रा में प्रोटीन का इस्तेमाल करने से इस ग्रंथि की कार्यविधि ठीक तरीके से काम करती है, खासतौर पर HGH। प्रोटीन के बहुत से स्रोत हैं, जैसे कि मछली, नट्स, सोया इत्यादि। यदि आपको किडनी से संबंधित समस्या है तो उच्च मात्रा में प्रोटीन का सेवन नहीं करें, करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दूसरा है मैंगनीज। मैंगनीज एक मिनरल है जिसके द्वारा बहुत सी बायोकेमिकल रिएक्शन शरीर के अंदर होती हैं। साथ ही साथ यह दिमाग को सही तरीके से चलाने के लिए मैंगनीज बहुत ज़्यादा आवश्यकता आप लोगों को होती है। एक शरीर को 15 से 20 मिलीग्राम मैंगनीज की ज़रूरत होती है। खास तौर पर यह हड्डियों में कुछ हिस्सा पिट्यूटरी ग्लैंड में भी स्टोर होता है। एंटीऑक्सीडेंट्स भी नर्व सिस्टम को और पिट्यूटरी ग्रंथि की कार्यविधि को अच्छा रखते हैं, जैसे कि हरे पत्तेदार सब्जियां, दालें, अंकुरित अनाज इत्यादि। विटामिन सी, विटामिन ई और विटामिन डी के इस्तेमाल से पिट्यूटरी ग्रंथि की रिकवरी होती है। तो विटामिन्स जो हैं आप लोगों के लिए ज़रूरी है। विटामिन सी है, विटामिन ई है, विटामिन डी है, ये तीनों ही आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खासकर विटामिन ई और डी जो है पिट्यूटरी ग्रंथि की रिकवरी करते हैं। विटामिन ई एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये आपको फ्री रेडिकल से बचाता है और विटामिन डी के माध्यम से कोशिका का विकास होता है, हार्मोन का स्राव होता है। विटामिन के बहुत से स्रोत हैं, जैसे कि बैलेंस्ड डाइट। यदि आप लोग विटामिन डी और विटामिन ई की प्रचुर मात्रा लेते हैं तो जो सिग्नल है, टेस्टिकल्स को जो सिग्नल मिलता है, जिससे आप लोगों का टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है वो सही रहे, उसके लिए आप लोगों को सिग्नल जो है वो सही होना चाहिए ग्रंथि से टेस्टिकल्स की ओर।
नंबर चार है पूरी नींद लें। नंबर पाँच है कोई खेल आ, कोई ना कोई खेल खेलना बहुत ज़रूरी है, या तो आप लोग दौड़ लगा सकते हैं। कहने का मतलब है अगर आप लोगों को टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है वो सही मात्रा में स्रावित करना है तो आप लोगों को फिजिकल एक्टिव ज़रूर होना होगा, अदरवाइज़ आप लोगों का टेस्टोस्टेरोन हार्मोन अपने आप ही धीरे धीरे करके कम होने लगेगा। इसका रीज़न यही है क्योंकि शरीर को ज़रूरत नहीं होती ऊर्जा की और शरीर को पावर की ज़रूरत नहीं होती, तो शरीर उसके लिए टेस्टोस्टेरोन बनाना बंद कर देता है, खासकर उन लोगों के लिए जो कि मोटापे के शिकार हैं। मोटापे के शिकार वालों के लिए शरीर को लगता है कि उसको ज़रूरत नहीं है, इसीलिए वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन निकालना बंद कर देता है। विटामिन डी, सैल्मन जो है की कमी से भी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन में गिरावट आती है। तो जैसा मैंने कहा कि विटामिन डी जो है सूरज से आप लोगों को मिलती है, फोर्टिफाइड सीरियल्स है, चीज़ है, एग है, मिल्क है, सैल्मन है, इन सभी में विटामिन डी आप लोगों को मिलता है। सूरज की रोशनी से आप, आप आपका जो शरीर है वो अपने आप ही बनाता है। तो आ, कम से कम विटामिन डी लेना आप लोगों के लिए ज़रूरी है ताकि टेस्टोस्टेरोन सही मात्रा में बन सके। धन्यवाद।